हाई फ्रेंड्स स्वागत है आप सबका मेरे यूटूब चानल जगवेंचर जी में कुलाबा फोट देखने के बाद हम आये है सरखेल कानो जी अंगरे इनकी समाधिर जिन्हों ने पूरा अलिबाक शहर बसाया ऐसे कानो जी आंगरे इनका जनम सन 1669 में रत्नागिरी जील्धे में हरने गाव में हुआ था कानो जी आंगरे इनका मूल नाम संकपाल था लेकिन ऐसा कहा जाता है कि बहुत साल तक कोई बच्चा न होने के कारण तको जी और उनकी माता अंबा भाई ने देवी के पास प्रार्थना की कि अगर अंगरे के अशिरवात से हमको बच्चा हुआ तो हम उसको तुम्हारा नाम देंगी और जो नाम आगे जाके अंगारे बना और उसका ही नाम आंगरे हो गया बच्चपन से ही पराक्रमी रहने वाले कानुजी आंगरें का पूरा बच्चपन सुबर्न दुर्ग इस किले के परिसर में बिता और सन 1698 में कानुजी नी अपना पहला नाविक ठिकाना विजय दुर्ग इस किले पर स्थापन किया एसे कानुजी आंगरें की समाधी को अभी हम वंदन करेंगे काले पाशान में बनी हुई कानुजी आंगरें की ये एक प्रशस्त समाधी है और यही है मरठा सामराज्य के आर्मार के रक्षक कानुजी सरक्यल कानुजी आंगरें इनका समाधी स्थल इनके समाधी स्थल को वंदन करते हैं समाधी के ही समीप बहुत सारी और छोटी छोटी समाधिया भी है और आंगरे घराने के ही सभी व्यक्तियों की समाधी से बना ये एक सुन्दर परिसर है कानुजी ने अपने काल में ब्रिटिश और पोर्तुगीद जाहस पे बहुत बार हमले करके उनको परेशान करके रख दिया था परकि ये आकरमन को जहलने के लिए छत्रपती शुवाजी महराज ने स्थापन किये हुए आरमार और सागरी सीमा का रक्षन करना कितना महत्वपूर्ण है ये बात अगर किसी ने जानी होगी तो वो है सरखेल कानुजी आंगरे दोस्तो और एक महत्वपूर्ण बात मुंबई के नेवल दोक याड में एक बहुत बड़ा पुतला है वो कानुजी आंगरेंग का ही है एक जमाने में जहां ब्रिटिश किल्ला हुआ करता था अभी वहाँ भारती आरमार का नेवल कमान का आफिस है और वही उसमें कानुजी आंगरेंग को समर्पित आयेनेस आंगरे ऐसा उसका नामकरण किया गया है चार जुलई 1729 में कानुजी आंगरेंग की जब मृत्य हुई उस समय सुरत से लेके दक्षण की गोवा तक उनका निरबंध एक इस पूरे परिसर को पुरा तत्व विभाग के द्वारा सुन्दर इसका जिरुनोधार किया गया है दोस्तों कभी आप अलिबाग आते हो तो अलिबाग के इस कानुजी आंगरेंग की समाधी को जरूर विजिट करना चाहिए दोस्तों वीडियो कैसा लगा वीडियो पसंद आए तो लाइक करना शेर करना और सब्सक्राइब करना मत भूलना जगवेंचर धन्यों सब्सक्राइब कर दोस्तों करना दोस्तों करना है